अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम इस लीलन की kurti के ऊपर बहुत ही खूबसूरत सा cutwork के साथ Neck Design बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बुकरम के ऊपर गले की कटिंग करेंगे। तो जो मैंने बुकरम लिया है इसकी चौड़ाई मैंने टेन इंचेस ली है और इसकी लंबाई मैंने यहाँ पे सिक्सटीन इंचेस ली है। अब इस तरह से इसको डबल फोल्ड करते हुए गले की चौड़ाई के लिए हम निशान लगाएंगे। यहाँ पे गले की चौड़ाई मैं थ्री एंड हाफ इंचेस पे ले रही हूँ, आपने जितनी लेनी हो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। गले की लंबाई हमने यहाँ पे सेवन इंचेस पे ली है। उसके बाद हमने इस तरह से इन दोनों निशानों को मिला लेना है और सिंपल वी गला ड्रॉ कर लेना है। अब जो बंद वाली साइड है वहाँ से हम तकरीबन सवा एक इंच जितनी चौड़ाई के जितना निशान लगा लेंगे पूरी लंबाई में। इन निशानों को भी हम इस तरह से सीधा कर लेंगे और जो वी गला हमने बनाया है उसके ऊपर भी सेम इसी तरह से सवा एक इंच की चौड़ाई पे निशान लगा लेंगे और इन निशानों को भी इस तरह से आपस में मिला लेंगे। अब ये जो हमने गैप रखा है इसके बीच में हमने डिज़ाइन बनाना है, तो उसके लिए मैं अलग से यहाँ पे पेपर के ऊपर जो है डिज़ाइन को कट करूँगी। तो यहाँ पे जो मैंने पेपर लिया है वो हार्ड पेपर लिया है, इसकी लंबाई मैंने वन इंच ली है और इसकी चौड़ाई मैंने टू इंचेस ली है। अब इस तरह से हम इसको डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पे अपने जिस शेप में ये डिज़ाइन बनाना हो अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैंने इस तरह से हल्की सी गोलाई देते हुए इसको कट कर लेना है। ये देखें इस तरह की शेप में हमारे पास कट हो चुका है पेपर। अब इसको हमने इसके सेंटर पर रखते हुए निशान लगाने हैं, लेकिन इससे पहले हम यहाँ पे पिन के साथ बुकरम को आपस में इस तरह से मिला लेंगे ताकि ये हिले ना। उसके बाद अब नीचे की साइड से एक इंच ऊपर की तरफ करते हुए हम निशान लगा लेंगे क्योंकि इतना हमने गैप छोड़ना है। अब हमने इस तरह से इसके ऊपर गोलाई दे देनी है। ये देखें कॉर्नर से ऊपर तक, और जो मैंने ऊपर वाली साइड रखी है ये तकरीबन मैंने वन इंच ऊपर करते हुए उसके बाद आपने इसको कॉर्नर से मिला लेना है। उसके बाद अब इस पेपर को आपने इस तरह से ये जो हमने गैप दिया है इसके बीच में रखते हुए आपने सिंपल इसके ऊपर निशान लगा लेने हैं। ये देखें इस तरह से पूरे ऊपर तक आपने ये निशान लगा लेने हैं। अब सबसे पहले जो बाहर वाली लाइन हमने ड्रॉ की थी उससे हमने हाफ इंच की दूरी पे इस तरह से सिंपल इसको कट कर लेना है इस तरह से। अब हमने ये जो cutwork वाला पैटर्न रेडी किया है इसको हमने कट करना है, लेकिन अब पिंस को मैं जो है वो उसके बीच में लगा रही हूँ ताकि ये दोनों साइड से बराबर शेप में कट हो। अब सिंपल इसी तरह से हमने इसको कट कर लेना है। ये देखें इस तरह से।
गला कट हो चुका है, अब हमने इसको कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेना है। अच्छा, यहाँ पे मैंने गला पेस्ट कर लिया है। इसके अलावा मैं यहाँ पे ज़ीरो की बुकरम यूज़ कर रही हूँ उसके ऊपर, ताकि इसमें और ज़्यादा फिनिशिंग आए, क्योंकि ये जो कपड़ा है ये लीलन का है। अगर आपके पास सिल्क लीलन या शेफून का कोई कपड़ा हो तो उसके ऊपर आप लाजमी इस तरह की ज़ीरो की बुकरम यूज़ करें, उससे जो है वो बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आती है इस तरह के cutwork वाले डिज़ाइन को बनाने में। तो अगर आप दामन पे ये पैटर्न बना रहे हैं लीलन के फैब्रिक के साथ या ट्राउज़र के ऊपर, तो आप लाजमी जो है वो उसके ऊपर इस तरह से ज़ीरो की बुकरम को यूज़ करें। अब थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को मैं यहाँ से कट कर रही हूँ। ये देखें इस तरह से। और जहाँ से इसकी कॉर्नर वाली साइड है वहाँ से मैं इस तरह से कट लगा के इसको कपड़े को उसके ऊपर फोल्ड कर लूँगी और इस तरह से एक रफ सिलाई लगा लूँगी। अब हमने शर्ट की ये फ्रंट साइड ली है जिसके ऊपर हमने गले को यहाँ पे सेट करना है। तो सेंटर पे जो क्रीज बनी हुई है इसको मैं टेलर चौक की मदद से इस तरह से निशान को डार्क कर रही हूँ। अब ये जो गला हमने रेडी किया है इसको हमने सेंटर से थोड़ा सा कट करके ऊपर वाली साइड से इसके बिल्कुल सेंटर पे हमने इस तरह से इसको सेट कर लेना है। अब आप चाहें तो उसको पूरा पिन के साथ सेट करके सिलाई लगाएं या फिर इस तरह से एक सेंटर पे पहले एक रफ सिलाई लगा लें। उसके बाद जिस शेप में ये डिज़ाइन बना हुआ है उसी शेप में हमने आहिस्ता आहिस्ता से इस तरह से इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है, बिल्कुल किनारी की। ये देखें इस तरह से। काफ़ी गर्ल्स को इस तरह से गोलाई में सिलाई लगाना मुश्किल लगता है, तो आप मशीन के पैर को इस तरह से हल्का सा ऊपर करेंगी तो आपकी आराम से इस तरह से सिलाई लग जाएगी, जिस तरह से मैं यहाँ पे आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। और बिल्कुल आराम आराम से आपने ये काम करना है ताकि नीचे की साइड जो कपड़ा है वो फोल्ड ना हो। और दूसरा तरीका ये है कि आप साइडों पे भी जो है वो पिंस का यूज़ कर लें ताकि कपड़ा अपनी जगह सेट रहे। अब इस तरह से हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने वीडियो की स्पीड को थोड़ा सा तेज़ किया है, लेकिन काम जो है वो मैं बिल्कुल आराम आराम से कर रही थी ताकि ये फिनिशिंग के साथ हो। इस तरह से गला हमारा रेडी हो चुका है। अब हमने सबसे पहले इसको सेंटर से इस तरह से कट करना है। उसके बाद हमने इसको इस शेप में कट करते हुए थोड़ा थोड़ा सा कपड़ा हमने एक्स्ट्रा छोड़ना है, बिल्कुल साथ साथ कटिंग नहीं करना गले के। ये देखें इस तरह से। और जो उसके कॉर्नर्स हैं वहाँ पे आपने इस तरह से छोटे से कट्स लगा लेने हैं ताकि पलटने के बाद गले में फिनिशिंग आए। अब इसी तरह से हम इसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद अब हमने इसको इस तरह से पलट लेना है गले को।
अब हमने इसको अच्छे से आयरन कर लेना है। आयरन करने के बाद ये देखिए गला हमारा कितनी फिनिशिंग के साथ बना है। उसके बाद यहाँ पे मैंने सेंटर की साइड फैब्रिक ऐड करना है, तो सबसे पहले गले की लंबाई पे मैं यहाँ पे निशान लगाऊंगी। तो सेवन एंड हाफ इंचज़ की लंबाई पे मैं दोनों साइड पे पहले इस तरह से निशान लगा लूँगी। उसके बाद जो हमने सेंटर का फैब्रिक रेडी किया है, जो कि मैंने ट्राउज़र का फैब्रिक लिया है, जिसको मैंने इस तरह से ऊपर की साइड इसको फोल्ड करके सिलाई कर ली है और नीचे की साइड मैंने बुकरम पेस्ट किया है। अब इसको हम सेंटर से डबल फोल्ड करते हुए बिल्कुल सेंटर पे इसको इस तरह से रखेंगे और जिस जहाँ पे हमने निशान लगाए हैं गले की लंबाई पे, वहाँ तक हम इसको इस तरह से सेट कर लेंगे। अब आप चाहें तो इसको पिन के साथ भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं, लेकिन ये लीलन का फैब्रिक है तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी ग्लू का यूज़ करूँगी ताकि ये हिले ना अपनी जगह से और इसके ऊपर हम इजीली सिलाई लगा सकें। ये देखें इस तरह से। अब सिंपल हम इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। सिलाई लगाना हम ऊपर से स्टार्ट करेंगे, ये देखें इस तरह से। और जो इसकी नीचे वाली साइड है वहाँ पे हमने इस तरह से इसका कॉर्नर बना लेना है, ये देखें इस तरह से। तो यहाँ पर जी देखें इस तरह से हमने गले को कंप्लीट कर लिया है। बीच में हमने इस तरह से बटन यूज़ किए हैं, आप चाहें तो cutwork के बीच में पर्ल्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।